जमानत दे गई है 15,000 के निजी मुचलके पर जमानत दे गई है ED के समझ न मानने के मामले पर ये जमानत दी गई है समझ ये दो पूरे मामले है एक ED के सामने समझ न होने का मामला है वहीं चराब आबसारी घोटाला मामला है तो ये जो जमारत मिली है, वो ED के सामने पेश न होने के मामले में जमारत मिली है 15,000 के निजी मुचलके पर, जो कि माना भी इस वक्त की बड़ी अप्डेट हमें बता रहे थे ED के समन्स नमानने के मामले में ये जमान दी गया है अर्वंद केरजिवाल को ED के اللos a baat समन्स बेजा गया लेकिन कोई न कोई बहाना दे कर, कोई न कोई वज़ह बताकर अर्वंद केरजिवाल ED के सामने प्रस्तुत नहीं हुए थे और इसी पूरे मामले में अब 15,000 के निशी मुचलके पर अरविंद केजरिवाल को अब जमानत मिल गई है, बेल मिल गई है, सीधा हमारे सयोगी आनन्द का भी रुख कर लेंगे आनन्द कम से कम ये जो दो केस थे, उसमें एक केस में तो थोड़ी सी राहत मिलती हुए दिखाई दे रहे है, बेल मिल गई है अरविंद केजरिवाल को देखिए अंकीता, ये इतना पेचीदा मामला है, मैं आपको उतादू, ये जो जमानत मिली है, जो जानकारी मिल रही है, ये जो एक सो चहुत्तर की जो कारवाई थी, जो एडी ने कम्प्लेंट फाइल की थी, वो एक जमानती अपरात था, उस मामले में जो बेल बॉन भरा है, अर्विन केजरिवाल तरफ से, उस पर उन्हें बेल जो है, जमानत दी गई है, लेकिन अभी जो एडी ने सम्मंस किये हैं लगातार, उस पर आगे, अभी अर्विन केजरिवाल की मुश्किलें कम होती नजर नहीं आ रही ही, जो एडी सूतर बता रहे हैं, क्योंकि उन् मामले में उन्हें जमानत मिली है, जो जानकारी अब तक मिल रही है, जो सामने आ रही है, ठीक है, आनन बने रही है, हमारे साथ, हम एक बार मानो का भी दुख कर लेंगे, मानो अभी फिलहाल के लिए ये फौरी तोर पर राहत दिखाई दे रही है, लेकिन मामला क्या आगे पेचीदा समझें या राहे आसान होंगी अर्विंद केज़िवाल के लिए क्या देख पा रहे हैं आब आगे बिल्कुल देखिए हमको इसमें इंतजार करना चाहिए कि कोट ने और क्या क्या कहा है इस मामले में इससे इस पूरे शकतित शराव गोटाले की एक दिशा जाच की दिशा तया होगी कि आगे किस दिशा में यह जाच जाएगी क्योंकि आप इस बात से अंदादा लगाई है कि अगर अर्विंद केज़िवाल एडी के सामने पेश होते हैं वो एडी के सवालों के जवाब देते हैं तो इससे कई नगाई जाच में सहयो होगा और एडी भी यही दलील कोट में दे रही है जमानत मिलना अलग ठीज है क्यों टेक्निकल पहलू है जमानती धाराओं में एडी ने शिकायत दीती कोट के अंदर उसमें जमानत मिल गई है पंदर अजार के मुचल के पर लेकिन कोट ने बाकी क्या कुछ चीज़े कही है उसके लिए थोड़ा सा इंतजार करना चाहिए क्योंकि उसने इस पूरे मामली की जो दिशा है वो तै होनी है क्योंकि अर्विंद केज़िवाल दिली के मुखिया है मुख्यमंत्री भी है और इसके साथ साथ उनकी देखरेक में य जो रमेश गुपता है वो भी वहाँ पर मीडिया से बात करेंगे बताएंगे कि किस तरह की कूरी कोट के सुनवाई रही है लेकिन जो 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 जमानत मिली आनन्द लॉटेंगे आपके पास अर्विंद केज़िवाल के इस पूरे मामले पर हम सीधा प्रेंगा को रूख 15,000 के रिजी मुचल के पर फिलाल के लिए बेल दे दी गई है और ED की याचिका से जुड़ा हो ये पूरा मामला था जिस पर कोट में पेश होने के लिए उन्हें साथ मार्च को समन जारी किया गया था एक बाद फिर से हम सीधा रुख करेंगे हमारे सायोगी आनंद काभी आनंद रमेश गुपता अर्विन केज़िवाल के वकील के ओर से कोई जानकारी कोट में किस तरह की दलील दी गई देखिए अंकीता जो जानकारी आरी की रमेश गुपता अब बहच की सुरुवात करेंगे यहने की अभी जो 174 की जो कारवाई थी जो कंप्लेंट फाइल कीती ED ने उस मामले में जरूर अर्विन केज़िवाल को राहत मिल गई है उन्हें 15,000 के बेल बॉंड पे जमनत मिल लेकिन जो PMLA का मामला यहने जो शराब घोटाला मामला है जिसमें ED लगातार अर्विन केज़िवाल को संबन्स करें थी उस पर कोई रहा तभी अर्विन केज़िवाल को नहीं मिली जैसा कि अब तक की जानकारी सामने आ रही है अभी कोड में जब बहच शूर होगी तब य क्या है और आगे क्या कुछ रहने वाला है हमारे दर्शकों के करके समझाइए जरा देखिए नियुज एटीन इंडिया के दर्शकों को समझना होगा कि आज मामला कोड में था वो केबल और केबल इतना था कि ED ने एक शिकायट जट करवाई कोड में कि हमने जो अर्विन कि केबल एक महीने की सजा और पांसुर रुपे जुर्माने का प्रावधान है यह बेल लोगल बेल कोड के सामने बेल उने मिल गई है अब वो अपने घर वापिस निकल गए है अब इस मामले के शिकायट पर बहस चलेगी तुनों पक्ष अपनी जलीरे रखेंगे कि आखिर अ सनमन पर आना चाहिए था वो इडी बताएगी इसका इडी के बाकी संमन जारी करने से या आगे संमन जारी करने से कोई तालूक नहीं है और लोग रही को क्योब तरय का नहीं कर सकता यह कैवल इतना मामला है कि अर्विन केजिरिवाल पिछले समन पर पेश नहीं हुए लेहाजा उनके घ्लाफ ITC के तहट अपराद बनता है उस अपराद के लिए शिकायत ED की थी जिस मामले में अर्विन केजिरिवाल ने पेश ओकर के बेल ले लिए अब इस मामले का ट्रायल चलेगा इसली अ उन्हों पर अपनी दलीरे रखेंगे उसके बाद जाकर अडालत अपना फैसला सुनाईगी लेकिन ED अगर चाहती है कि अर्विन केजिरिवाल को वो फूस्ताज करना चाहती है बुलाने के लिए तो वो दोबारा से उन्हें समन कर सकती है शुक्रिया विकरान था आपका अनन्द का भी रूख कर लेंगे आनन्द ये तो एक अलग मामला है लेकिन में मामला जो है दिल्ली आपकारी शराब घुटाला मामला उस पर तो अभी भी अर्विन केजिरिवाल की मुश्किलें बढ़ेंगी ही आगे ऐसा है क्या देखे अंकीता बिल्कुल जिस तरह से विकरान जी नहीं बताया वो कानूनी यही पहलू है कि जो 174 की कारवाई के लिए एडी कोट पहुँची दी कंप्लेंट फाइल की थी उस वो एक जमानती अपरात था इसलिए अर्विन केजिरिवाल को जमानत मिलके और वो निकल देखे अर्विन केजिरिवाल को 8 बार सम्मंस किये जा चुके हैं और वो बार-बार सम्मंस में पेश नहीं हो रहा है और अभी एडी के बाद यह भी विकल्प है कि वो उन्हें नौवा सम्मन या दसवा सम्मन भी पूस्ताज के लिए भेज सकती है और देखेगी कि कि अर् अबतारी की बाद भी एक कंप्लेंट फाइल जो है वो एडी ने कोड में फाइल करी थी कि एहमन सोरेन मुख्यमंत्री थे और वो एडी की पूस्ताज में लगातार 7-8 सम्मन के बावजूर भी पेश नहीं हो रहे थे तो यह कानूनी विकल्प है एडी के पास भी है और अर गरण के जिवाल को सम्मंज भी कर सकती है जिए अनन्द ये तो हमने एडी के पास कौन सा विकल्प हिंकी बात कर लेकिन मानों जर्ण हमें अब यहीं समझाये कि आप आब आद्नी पार्टी और खासकर अगर अरुविंद के जिवाल की बात करें तो उनके पास क्या कुछ व पार्टी को पार्टी बनाये जाए यह नहीं बनाये जाए और हम अभी आपको बता दें कि क्या हुआ हम आपको यह भी बता देते हैं अब कोट में हुआ यह तरीके से कि कि तरफ से कोई विरोध इस बात का नहीं किया गया जब कोट ने का कि ठीक है जमानती वरंटा बरिये और आप आप जमानत ले सकते हैं इसके बाद जो गुपता है जो वकील है अर्विंद केजिवाल के उन्होंने कहा कि को जाने दिया जाए और बहस जारी रखी जाए और इस की भावना से राजनीतिक शडंत के तैट अर्विंद केजिवाल को भेज जा रहा है तोड़ी देर के बाद के कविता को भी पेश किया यहां पर जाएगा है धरवाद में कल उनकी गिरफतारी हुई थी देर राक उनको एड़कोर्टर लाये गया है आज सुबह उनका मेडि की ऑपॉन जफट हुए हैं और 2 समंद्स पर इका कोई जवाब ने दिया था इसके चलते के कविता को गरफ्तार किया गया है और बकाईदा पंच रहा में यह यह भी लिखा गया है कि उनकी ग्रफ्तारी की समय B.R.S के तमाम नेता कार्कर्ताओं तो इसमें थोड़ी देके बाद के पेशी भी इसी राव जवेनी कोट में होनी है ठीक है मानव एक बार आनन का भी रुख कर लेते हैं आनन कोट में क्या कुछ हुआ है कोई जानकारी इस बारे में पॉइंट दर पॉइंट हमारी दर्शनों को समझाएं देखिए आरविन केजरिवाल आज कोट पहुँचे उनके जो वकीले रमेज गुपता वो कोट पहुचे थे जो एडी के तरब से जो एडिशनल सॉली सेट जनरल थे वो कोट पहुचे थे और उसके बाद वहाँ पर चुकी मैंने आपको पहले ही बताए कि यह जमनती अपरात था इसलिए अरविन केजरिवाल को बेल बॉर्ण भरके उन्होंने जमनत ले लिए और वो वापस निकल गए अभी अब जो है वो सुनवाई चल रही है अभी रमेज गुपता जो है अपनी बात रख रहे हैं उसके बाद एडी की तरफ से अपनी बात रखी जाएगी और ज आपसवा संबन भी जो है वो भेजा जा सकता है तो देखना होगा कि क्या अब एडी के तरफ से किस तरह के आगे रणीती होगी क्या वो नौवा संबन अव अरविन केजरिवाल को करेगी या आज कोट में किस तरह की दलील वो रखेगी जो एडी के तरफ से जो इडिसनल या किस तरह की वो कानूनी विकल्प का इस्तमाल करेगी। अर्विंद केजरिवाल पेश हुए है तो जाहिर तोर पर इस पूरे मामले पर सियासत भी गर्मा आ गई है। अर्विंद केजरिवाल पहुंचे शराबनीति के मामले में उसी मामले में के कविता को जिनको हैतरावाद से दिल्ली लाया जा रहा है उनकी पेशी भी थोड़ी देर के बाद यहां पर होगी। पूलिस की यहां पर पूरी कोशिश है कि किसी भी तरीके से पॉलिटिकल जो कारे करता है उनको यहां पर ना आगे जाने दिया जाए। प्रने तस्वीर जाना दिखाएगा कि तरीके से लोगों को यहां पर उनकी पैचान जानने के बाद उनको आगे जाने दिया जा रहा है। तो इससे आप समझिए कि यह मामला पेची दा तो टेक्निकल है यह कानूनी बाश्रा में लेकिन जमीन पर जब हम आते हैं तो ऐसी तसी तस्वीर देखनों को मिलती है कि जब इतने बड़े राजनिताओं को इतने बड़े एक केंद शाषित प्रदेरिश के मुख्यमंद्र आप नीती का मामला है जिसमें अर्विंद केजरिवाल आरूप भी जरूर नहीं है लेकिन क्योंकि वो अदिली सरकार के मुख्या है तो उनसे भी पूस्तास प्रेटी को करने हैं दर्शकों को बता दे कि अर्विंद केजरिवाल राउज जर्विनी कोट पहुंचे थे वहा दे केजरिवाल को कोट रूम छोड़ने की अनुमती दे दी और यह तस्मीर है उस वक्ति है जो अर्विंद केजरिवाल कोट से निकलने के बाद अपने सरकारी निवास पर अपने घर पहुंच गए है झाल झाल